हेलो फ्रेंड्स, अभी मैं आपके साथ ये जो वीडियो शेयर कर रहा हूँ ये रोज़ के मार्केट एनालिसिस के बारे में तो है, लेकिन अभी जो है कुछ करीबन 10-15 मिनट पहले एक घटनाक्रम जो है घटित हुआ और वो घटनाक्रम हुआ कि यूएस के अंदर डाउ जोन्स के अंदर ऊपरी लेवल से एकदम जो है करीबन 250 पॉइंट का क्रैक आया। उसके बाद जो है हमारे भी जो बाज़ार हैं उसके इंडिकेशंस के रूप में अगर हम देखें सिंगापुर निफ्टी तो उसमें भी करीबन 100 पॉइंट के ऊपरी पॉइंट से करेक्शंस आ गई। और रीज़न जो है वो ये है कि आज मार्केट आवर्स बंद होने के बाद जो है जीडीपी के डेटा जो है पेश किए गए और जीडीपी के डेटा जो है काफ़ी इंप्रेसिव थे, जिसके बाद सिंगापुर निफ्टी एक पॉजिटिव नोट के साथ काम कर रहा था और करीबन जहां पर बाजार क्लोज हुआ वहां से करीबन सवा सौ पॉइंट ऊपर जो है सिंगापुर निफ्टी काम कर रहा था। लेकिन अभी जो ये न्यूज़ आई है इसके बाद जो है वीकनेस डाउ जोन्स में भी और सिंगापुर निफ्टी दोनों में देखी जा सकती है। इसी के साथ साथ जो डॉलर इंडेक्स आज दिन भर 96 के नीचे काम कर रहा था उसके अंदर भी एकदम जो है तेज़ी के साथ जो है बढ़त दिखाई दी और उसी का जो इम्पैक्ट है वो क्रूड ऑयल के ऊपर भी साथ साथ देखने के लिए मिला और क्रूड ऑयल भी करीबन 2% कमज़ोर हो गया। तो यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें किस तरीके से काम करती है, क्या ऐसी स्टेटमेंट आई जिसकी वजह से ऐसा हुआ। तो देखिएगा ये जो स्टेटमेंट आई ये पॉवेल के जो है रेफरेंस में आई। उन्होंने कहा कि final decision on faster taper will come only after reviewing upcoming data of jobs and inflation. वो यानी कि वो कह रहे हैं कि अगर यूएस में जॉब्स और इन्फ्लेशन के डेटा ठीक होंगे तो हम थोड़ा सा तेज भी कर सकते हैं। तो अगर टेपरिंग अगर तेज होती है तो इसका मतलब है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जल्दी बढ़ सकते हैं या बाजार में से लिक्विडिटी जल्दी कम हो सकती है, जिसका सडन रिएक्शन जो है यूएस के बाजारों में देखने के लिए मिला। Powell says appropriate to consider a faster taper at December meeting, और उन्होंने और ज़्यादा कड़े शब्दों में कहा कि हम दिसंबर मीटिंग के अंदर भी फास्टर टेपरिंग का फैसला ले सकते हैं। Powell says risk of higher inflation has increased, यानी कि इन्फ्लेशन का रिस्क जो है वो यूएस के अंदर बढ़ गया है, ऐसा पॉवेल का मानना है। जिसके बाद ये तीनों की तीनों लाइनें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये दस बजकर इकतीस मिनट यूएस के टाइमिंग में दस तिरपन और दस बजकर पचपन मिनट पर आई और जैसे ही ये जो पूरी घटना जो है सामने आई बाजार के अंदर यूएस के मार्केट में क्या हुआ, देखिएगा डॉलर इंडेक्स इसी समय के आसपास एकदम तेज़ी से जो 95.6 के पे चल रहा था वो 96.5 पे आ गया और केवल एक पॉइंट से यानी कि कुल अगर परसेंटेज टर्म्स में बात करें तो करीबन करीबन एक परसेंट का चेंज जो है सडन देखने के लिए मिला, तो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। उसके बाद ऑयल ब्रेंट ये देखिएगा तीन परसेंट टूट गया, ये देखिएगा यहाँ से तुरंत जो है इसके अंदर एक करेक्शन आई और ये करीबन एक परसेंट की कमजोरी के साथ काम कर रहा था तो ये सीधा साढ़े तीन परसेंट की कमजोरी के साथ काम करता हुआ नजर आया। डाउ जोन्स के अंदर जो है गिरावट हुई, S and P five hundred और नैस्डैक, नैस्डैक में भी सिमिलरली जो है इम्पैक्ट देखने के लिए मिला।
अब इंडिया के बाज़ारों में हम अगर देखें तो क्या हुआ, वो भी मैं आपसे चर्चा करूँगा। ये यहाँ पर ये यूएस के बाज़ारों में हुआ और यूएस के बाज़ारों के अंदर भी देखिएगा सडन रिएक्शंस आपको डाउ जोन्स के अंदर देखने के लिए मिला। तो ये जो भी आज मैं एनालिसिस जो है रिकॉर्ड कर रहा था, तो वो रिकॉर्डिंग करने के बाद जब मैं वीडियो अपलोड करने लगा तो ये थोड़ा सा चेंज आ गया। तो रिकॉर्डिंग आज मैं जो है दोबारा जो है कर रहा हूँ इसको और उसके अपडेट जो है मैं आपको दे रहा हूँ। और ये देखिएगा ये सिंगापुर निफ्टी के अंदर सडन रिएक्शन आया। तो ये सिंगापुर निफ्टी का चार्ट है एस का। तो ये कुल मिलाकर इसके अगर चेंज नहीं होता तो शायद हमारा जो एनालिसिस है थोड़ा सा डिफरेंट होता। तो एनालिसिस एकदम जो है बदल गया एक घटनाक्रम की वजह से, जिसकी वजह से मैं इसको आपके सामने दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आज जो बाज़ार खुले, बाज़ार जब खुले तो एक मजबूत नोट के साथ जो है करीबन करीबन डेढ़ घंटे के आसपास काम करते रहे और डेढ़ घंटे तक बाज़ार काफ़ी मजबूती के साथ काम करते रहे। सत्रह हज़ार तीन सौ चौबीस का जो है एक हाई लगाया आज का इंट्राडे और वहाँ से फिर देखिएगा बाज़ार एकदम करेक्ट हुए और दिन भर एक रेंज में काम करते रहे। लास्ट के आधे से पौने घंटे के अंदर फिर दोबारा से करेक्शन हुई। तो कुल मिलाकर बाजार कमजोरी के नोट के साथ काम कर रहे हैं। मैंने आपसे जो चर्चा की थी उस चर्चा को कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने आपके साथ चर्चा की थी कि देखिएगा बाजार के अंदर अगर चार्ट को अगर आप देखेंगे तो कल एक हैंगिंग मैन पैटर्न बना था और उसके बाद मैंने कहा था कि एक जो है बड़ा मूव नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ दोनों तरफ आ सकता है। और कल की कैंडल को मैंने कहा था कि ये जो हमारी कैंडल है इसको टेस्ट कर दिया। तो कुल मिलाकर यहाँ से एक जो है बाउंस हमें मिला था और वो बाउंस मैंने आपको कहा था कि कल जो के जो लो थे वहाँ पर आपको जो है एक नज़र बनानी है। तो आज जो है कल के लो नहीं लगे, तो आज बाज़ार हालांकि क्लोजिंग बेसिस पर भी आपको जो है नज़र दिखा रहे हैं कि जो कल के लोज थे वो नहीं लगे। अब अगर आज की अब ये जो यूएस की न्यूज़ है ये देखते हैं अब डाउ जोन्स पे कितना इम्पैक्ट डालती है। हालांकि अगर टेपरिंग होती है, बाज़ार से लिक्विडिटी कम होती है, तो देखिएगा भारत के बाज़ार भी जो है उससे अछूते नहीं रहेंगे। लेकिन हमारे जो डोमेस्टिक फंड्स हैं वो काफ़ी तेज़ी से जो है लिक्विडिटी मैनेज किए हुए हैं, लेकिन फिर भी जो है अपसाइड जो है कैप हो जाती है। मैं ये नहीं कहूँगा कि गिरावट बहुत ज़्यादा तेज़ी से होगी, बट अपसाइड बिल्कुल कैप हो जाएगी। और ये देखिएगा ये रेंज है, अभी भी इस रेंज को आप ये मान के चलिएगा कि बाज़ार के अंदर कल भी मैंने बोला था कि बाज़ार ऊपर रिएक्ट करेगा, ऊपर जाने की संभावना है। देखिएगा बाज़ार जो है फ्राइडे के लेवल तक गया, फ्राइडे के लेवल तक गया, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। और सस्टेनेबिलिटी पे देखिएगा डाउट रहेगा, क्योंकि बाज़ार के अंदर जिस तरीके से कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के बारे में जो खबरें हैं वो बाज़ार को ऊपरी लेवल्स पर प्रॉफिट बुकिंग के लिए जो है आतुर कर रही हैं। इसके अलावा भी एक और बात है कि जिन लोगों ने भी अभी हाल फिलहाल में बाज़ार खरीदा है तो वो भी ट्रेडिंग के मूव्स जो हैं लेते हैं और वहाँ पे ट्रेड और भी प्रॉफिट बुक करते हैं। बाजार में इतना कॉन्फिडेंस अभी नहीं है, तो बाजार हायर लेवल्स पर देखिएगा सेलिंग झेलता रहा है और झेलता रहेगा। हालांकि देखिएगा ये एक ऐसी रेंज है जिसमें रेजिस्टेंस आपको रहेगा, जहाँ पर बाजार पहले भी काम कर चुका है। और मैं आपको यही कहूँगा कि देखिएगा ये यहाँ पर एक सीधा बाजार इस दौर में जो सोलह हज़ार से लेकर सत्रह हज़ार की रैली थी वो बहुत ही शॉर्ट पीरियड में हुई थी और एक महीने के अंदर ही सोलह हज़ार से सत्रह हज़ार के लेवल्स आ गए थे। तो ये निफ्टी के एंगल से अगर हम बात करें, देखिएगा निफ्टी और बैंक निफ्टी में थोड़ा सा फोकस अलग है। अब ये देखिएगा अगर लो टूटते हैं सोलह हज़ार, आप इसको सात सौ मान के चलिएगा कि अगर सोलह हज़ार सात सौ टूट जाता है किसी भी कारण से तो यहाँ पर फिर आपको कोई इमीडिएट सपोर्ट नहीं मिल रही है। इमीडिएट सपोर्ट आपको सोलह हज़ार, सोलह हज़ार पचास के आसपास ही आकर मिलेगी। और यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है कि अगर आप सोलह हज़ार सात सौ के नीचे बाजार जाते हैं तो आपको एक सडन रिएक्शन देखने के लिए मिलेगा। लेकिन फिर भी मुझे अभी उम्मीद है कि सोलह हज़ार सात सौ से एक बार बाउंस मिलना चाहिए। जिस तरीके से ऊपरी लेवल से बाजार में सेलिंग है, बाजार ओवरसोल्ड है, तो बीच-बीच में जो है इंटरमीडिएट बाउंस जो है हमें लगता है कि आने चाहिए निफ्टी के अंदर भी। लेकिन देखिएगा बाजार की अंडरलाइन ध्यान रखिएगा बेरिश है, बाजार जो है अभी प्रॉफिट बुकिंग के मूड में है और जिस तरीके से कहीं से भी अभी कोई भी नेगेटिव न्यूज़ आती है तो उन पर रिएक्ट करते हैं। बड़े प्लेयर्स ने ऊपर जाके देखिएगा बाजार बहुत तेज़ी से जो है वॉल्यूम के साथ सेल किया। आज के बाजार में भी एक बात, सबसे खास बात आपको देखनी पड़ेगी कि बुल्स ने आज बहुत अच्छा बाजार को खींचने की कोशिश की, बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम थे आज बैंक निफ्टी के स्टॉक्स के अंदर। आप एच डी एफ सी बैंक में देखिएगा करीबन फिफ्टी परसेंट ज़्यादा वॉल्यूम थे, कोटक बैंक के अंदर फिफ्टी परसेंट के आसपास ज़्यादा वॉल्यूम थे, एक्सिस बैंक में फिफ्टी परसेंट ज़्यादा वॉल्यूम थे, एस बी आई में नॉर्मल वॉल्यूम से करीबन दस पंद्रह परसेंट ज़्यादा वॉल्यूम था। उसके बावजूद भी जो है वहीं पर सेलिंग आ गई। तो इसका मतलब है वॉल्यूम बेस्ड सेलिंग है। तो इसका मतलब यही बनता है कि बाजार जैसे जैसे ऊपर जाएगा ऊपर बार बार जो है अभी जो है ट्रैप हो होंगे जो भी तेज़ी करने वाले लोग हैं। तो ऊपरी लेवल्स पे सेलिंग प्रेशर जो है देखा जा सकता है। और बाजार में जब ज़बरदस्त शॉर्ट्स बनेंगे तब बड़ी ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग आएगी, ये भी ध्यान रखिएगा। लेकिन अभी हमें ऐसा लगता है कि बाजार अभी मायूस है और सेल ऑन राइज मार्केट है। कल भी मैंने यही बात बोली थी कि बाजार अभी भी सेल ऑन राइज है, ध्यान रखिएगा। कोई भी अगर आउटकम्स आ रहे हैं तो वहाँ पे सस्टेनेबिलिटी पे अभी भी डाउट है। और जब ये लेवल्स जैसे भी अभी मैं आपको बोला एक क्लोजिंग बेसिस पर आप देख लीजिएगा, जब तक बाजार सत्रह हज़ार तीन सौ के ऊपर नहीं जा रहे हैं क्लोजिंग बेसिस पे तो आप ये मान के चलिएगा कि तेज़ी नहीं आ सकती। और सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ मैंने बोला था कि जब तक ये लेवल नहीं टूटेंगे, जब बाजार टूटने वाला था तो मैंने कहा था सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ की जब तक बाजार रिस्पेक्ट कर रहा है तब तक आप कोई वीकनेस नहीं देखेंगे। और देखिए उसके टूटते के साथ बाजार की स्ट्रेंथ खत्म हो गई है।
कुल मिला के आज इन्फोसिस या IT जो स्पेस की कंपनीज है उन्होंने संभालने की कोशिश की। बजाज फाइनेंस में भी तेजी थी, बजाज फिनसर्व, टाइटन और टीसीएस। लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि अभी बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व इन वैल्यूएशंस पर आज की बाजार की परिस्थितियों में महंगे हैं, तो ये अभी देखिएगा किसी भी दिन इनके अंदर पैनिक सेलिंग भी जो है स्टार्ट हो सकती है। और कुल मिलाकर Reliance, H D F C, Kotak Mahindra, J S W steel, Adani ports, इस तरीके की जो कंपनीज हैं वो भी आज गिरावट के साथ काम करती हुई नजर आई। तो अभी फाइनेंशियल्स में हालांकि देखिएगा रैली में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया था निफ्टी बैंक ने, लेकिन गिरावट में पार्टिसिपेट कर रहा है। छः हज़ार पॉइंट की निफ्टी बैंक के अंदर गिरावट ऑलरेडी आ चुकी है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो देखिएगा, आज एडवांस डिक्लाइन रेशियो काफ़ी अच्छी थी क्योंकि ब्रॉडर मार्केट में बाइंग थी, लेकिन एक दिन बाइंग एक दिन सेलिंग, ये ध्यान रखिएगा। तो अभी यहाँ पर भी आपको सेलिंग प्रेशर जो है देखने के लिए मिल सकता है। बाजार ऊपरी लेवल पर संभलने की कोशिश तो करता है लेकिन संभल नहीं पाता। अब देखिएगा जो लो बीटा सेगमेंट्स हैं या जहाँ पर कैश फ्लोज बहुत अच्छे हैं उस उन कंपनीज को खींचने की बुल्स कोशिश कर रहे हैं, इसलिए पावर ग्रिड के अंदर एक अच्छी तेज़ी आपको देखने के लिए मिली। और एफएमसीजी के अंदर टाटा कंज्यूमर में जो सेलिंग हुई थी उसके बाद देखिएगा दोबारा से उठ के टाटा कंज्यूमर चलने की कोशिश कर रहा है। बजाज फिनसर्व देखिएगा चला है लेकिन मुझे अभी कॉन्फिडेंस नहीं है। टाइटन को भी देखिएगा सेफ जो शेयर्स है एफ आईज के उनको खींचने की कोशिश तो हो रही है लेकिन बाजार में कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है। गिरावट कहाँ से थी देखिएगा मेटल पैक के अंदर जब बस टाटा स्टील के अंदर चार परसेंट गिरावट दी। कोटक महिंद्रा बैंक में बोल रहा था दो हज़ार के ऊपर खड़ा हुआ है, काफ़ी स्ट्रेंथ जो है कोटक महिंद्रा ने दिखाई। और बैंक निफ्टी की गिरावट में सबसे कम पार्टिसिपेट किया है कोटक महिंद्रा बैंक ने, उसके बावजूद भी आज तीन परसेंट की देखिएगा चपेट इसको लग गई। J S W steel metals pack के अंदर कमजोरी के साथ था। अदानी पोर्ट्स देखिएगा उन लेवल्स के आसपास सपोर्ट ले रहा है जब अदानी ग्रुप के बारे में जिस तरीके से मीडिया में खबरें थी तो उन लेवल्स के भी ऊपर काम कर रहा है। तो जब खबरों के दम पे पूरा अदानी ग्रुप टूटा था तो अभी भी अदानी पोर्ट्स जो है अदानी ग्रुप का सबसे मजबूत शेयर मुझे लगता है पर्सनली वो भी देखिएगा वहीं पर सपोर्ट ले रहा है। तो छः सौ साठ रुपये के आसपास के लेवल्स हैं, वहाँ पे बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। बजाज ऑटो दो परसेंट की गिरावट के साथ, इंडसइंड बैंक, हिंडाल्को, महिंद्रा एंड महिंद्रा, आप देखिएगा सभी में एक बार वीकनेस आ रही है। पर ध्यान रखिएगा कि लॉन्ग टर्म के जो इन्वेस्टर्स हैं वो शायद अभी शेयर्स को पिक करने की तैयारी नहीं कर रहे हैं, बाजार को और थोड़ा सा नीचे देख रहे हैं। और कुल मिलाकर अगर निफ्टी बैंक के फ्रंट्स पर बात देखी जाए तो आज निफ्टी बैंक में बहुत अच्छी तेज़ी देखने के लिए मिली, three six seven seven four तक गया, लेकिन वहीं से देखिएगा रिवर्स कर गया। तो ये जो रिवर्स के जो साइन थे वो वीकनेस जो है शुरू के एक से डेढ़ घंटे बाजार तेज़ थे, फिर दिन में न्यूट्रल और लास्ट के पंद्रह बीस मिनट तो जो है सीधा सीधा जो है एक तरफा जो है सेलिंग देखने के लिए मिली। और जिस तरीके की मैं बात कर रहा था कि बिल्कुल ए बन गया है, ये बेस यहाँ पर हमें लग रहा है कि यहाँ पे थोड़ा सपोर्ट मिलना चाहिए था, लेकिन सपोर्ट जो है इतना मजबूत नहीं मिल रहा जितना कि पीछे जो है बाजार चढ़ते वक्त कैंडल्स मिली थी। तो ये देखिएगा अभी उस स्पॉट के आसपास हम उम्मीद कर रहे थे कि बाजार रुकेगा क्लोजिंग बेसिस पे, और वो लेवल थे पैंतीस हज़ार आठ सौ, और पैंतीस हज़ार आठ सौ पे हालांकि वो रुकने की बड़ी कोशिश की, लेकिन लास्ट के दस मिनट में वो टूट गया। तो कुल मिला के एडजस्टमेंट होके फिर भी आपको three five six nine five की जो है वैल्यूज़ देखने के लिए मिल रही है। अब हमें लग रहा है कि पैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे बाजार बंद हो गया। नेक्स्ट सपोर्ट जो है वो पैंतीस हज़ार और पैंतीस हज़ार एक सौ के आसपास है, और ये ध्यान रखिएगा ये बहुत अच्छी सपोर्ट्स है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे पूरी रेंज को देखेंगे तो ये तीन सौ पॉइंट की रेंज देखिएगा, पैंतीस एक सौ से चौंतीस आठ सौ, ये पूरी बड़ी ज़बरदस्त रेंज है। आप यहाँ पे करीबन करीबन हमने तीन महीने काम किया है, ये तो अगस्त के फिगर, अगस्त से पहले भी देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त जो है ट्रेडिंग बेस जो है बना है। इस बात को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, बहुत ही बढ़िया बेस यहाँ पे बना हुआ है। तो अब पैंतीस आठ सौ भी जो है क्रैक हो गया, और पैंतीस आठ सौ क्रैक हो गया तो पैंतीस आठ सौ को बाजार रिस्पेक्ट दे नहीं रहा। तो अब आप नीचे कभी रास्ते खुलते हुए देखेंगे पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार एक सौ एक अहम सपोर्ट है, वहाँ पर बाजार रुकना चाहिए। और एक बात ध्यान रखिएगा, अब रेंज बड़ी हो गई है, ऊपर की तरफ आप सैंतीस तीन सौ इस रेंज के अंदर दो हज़ार पॉइंट की रेंज हो गई अब, क्योंकि आपको पता है कि वोलेटिलिटी बहुत तेज़ी से बढ़ी है और इंडिया विक्स भी बहुत तेज़ी से बढ़ा है। तो अब जो हमारी हज़ार पॉइंट की रेंज होती थी वो निफ्टी बैंक की जनरली हफ्ते भर के लिए, अब वो जो है दो हज़ार पॉइंट की है। और कुल मिलाकर आप देखिएगा जो हाई थे इकतालीस हज़ार आठ सौ के हाई, वहाँ से आज बाजार ने जो क्लोज दिया वो पैंतीस छः सौ पचानवे पे दिया है। आप सीधा कैलकुलेट करेंगे छः हज़ार पॉइंट का सीधा सीधा वन वे डाउनफॉल आपको देखने के लिए मिला है। आपको एक दो ग्रीन कैंडल नज़र आ रही है बीच में, बाकी सब रेड। और मैं यही बोलता था जब बाजार में तेज़ी हो रही थी कि आप आंख बंद करके तेज़ी में पार्टिसिपेट्स नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा कि आप हायर लेवल्स के ऊपर जब शेयर्स को खरीदेंगे तो आपके पास रिस्क रिवार्ड आपके फेवर में नहीं है। लेकिन अब शायद हमें लगता है कि एक्युमुलेशन का टाइम जो है आ रहा है। और बैंक निफ्टी स्टॉक्स ने देखिएगा परफॉर्म तो कम किया पूरी बाजार की रैली के अंदर। पहले अगर हम निफ्टी के एंगल से देखें तो बाजार पिछले साल मार्च में गिरने से पहले 2020 में बाजार गिरने से पहले 12,400 के आसपास का निफ्टी था जो साढ़े सात हज़ार गया, वो 12,000 से 50% चल गया करीबन करीबन, और 40 से 50% के बीच में चला, जबकि बैंक निफ्टी केवल 30% के आसपास चला। और अब गिरावट में देखिएगा ज़्यादा गिर रहा है। तो कुल मिलाकर बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ नहीं है। और हम भी पिछले एक डेढ़ साल से कह रहे हैं कि बैंक निफ्टी के अंदर जो स्टॉक्स हैं उनका रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन कुल मिलाकर अब ये बात ध्यान रखनी है कि बाजार एकदम वन वे नहीं गिरते हैं, और ऐसी स्थिति भी आपने बहुत कम देखी होगी कि वन वे बाजार गिरते हैं। तो ये स्थिति देखिएगा बाजार में कभी-कभी आती है कि वन साइडेड जो है एक फॉल आपको देखने के लिए मिलता है और वन साइडेड ही तेजी। तो ये देखिएगा 2021 में एक नई चीज़ हमें देखने के लिए मिली, तेजी भी भयंकर वाली हुई और गिरावट भी भयंकर वाली हो रही है। One side buying one side selling.
और ये एक नया मोमेंटम है बाज़ार का जो कि मशीन ट्रेडिंग की वजह से हमें देखने के लिए मिल रहा है। कुल मिलाकर आप इन लेवल्स को ध्यान रखिएगा। और ये हालांकि जो चौंतीस हज़ार आठ सौ मैं आपको बोल रहा हूँ, वैसे पैंतीस एक सौ चौंतीस आठ सौ, ये देखिएगा सपोर्ट थोड़ी सी इसको एक्सटेंड करके चलिए कि पूरा छः सौ सात सौ पॉइंट का एक पूरा जखीरा है जहाँ पर आपको एक सपोर्ट मिलेगी। आप इसको थोड़ा सा नीचे भी, ऐसा भी नहीं है कि चौंतीस आठ सौ के नीचे वीक हो जाएगा, चौंतीस पाँच सौ ये पूरी बड़ी मजबूत रेंज है। ये पूरी चौंतीस हज़ार से पैंतीस हज़ार की लाइन में जो काम हुआ है ट्रेडिंग में वो बहुत ही ज़बरदस्त हुआ था। बट अभी हमें लगता है कि जिस तरीके से आज क्रैक किया तो पैंतीस एक सौ हो सकता है आपको आ, कल सुबह ही आपको देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि अगर डाउ जोन्स अगर वीक बंद होता है या जो इस न्यूज़ के ऊपर रिएक्ट होता है तो कुल मिलाकर पैंतीस एक सौ हो सकता है आपको सुबह सुबह मॉर्निंग सेशन में ही देखने के लिए मिल जाए। और पैंतीस हज़ार पे जाने के बाद ये ध्यान रखना कि शॉर्ट्स नहीं होने चाहिए, शॉर्ट्स कवर करने का समय पैंतीस एक सौ के आसपास होना चाहिए। सौ दो सौ पॉइंट की मैं बात नहीं करूँगा, बट पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार एक सौ के आसपास काफ़ी अच्छी सपोर्ट जो है है। और यहाँ से हमें लगता है कि कुछ समय भी बिताना चाहिए। जिस तरीके का फॉल एक तरफा हुआ है वो शायद नहीं होगा, और फिर बीच बीच में एक अच्छे बाउंस की भी हम उम्मीद कर सकते हैं। और आज एक्सिस बैंक देखिएगा ओवरसोल्ड है, लेकिन ओवरसोल्ड होने के बावजूद आज थोड़ा सा बाउंस करने की कोशिश की और आज जो है सेंचुरी मारी कोटक महिंद्रा बैंक ने, सबसे मजबूत था, आज यही कमज़ोर हो गया। H D F C bank देखिएगा एक बार तो चौदह सौ तीस तक जाने की, पंद्रह सौ तीस तक जाने की कोशिश की और फिर वहाँ पे वीक हो गया। एस बी आई देखिएगा चार सौ आठ, आई सी आई बैंक सात सौ चौदह, इंडसइंड बैंक एट एट थ्री। तो इस तरीके से जो है सभी जो है दिग्गज कमजोरी के साथ काम कर रहे थे, अदर देन एक्सिस बैंक इसमें पॉजिटिव रुझान था। और कुल मिलाकर जो शेयर्स आज प्लस में थे वो बंधन बैंक, आरबीएल बैंक और एक्सिस बैंक। बंधन बैंक अपनी सपोर्ट के आसपास एक सौ अस्सी रुपये और एक सौ सत्तर रुपये के आसपास इसकी सपोर्ट है। तो वहाँ पर हालांकि देखिएगा मैं बैंकिंग में बुलिश नहीं हूँ किसी भी तरीके से, हालांकि बैंकिंग बैंक निफ्टी जो है ट्रेडिंग के मूव्स के लिए जो है ज़्यादा कंफर्टेबल है। और जहाँ पे मैंने आपको रेंज बताई है चौंतीस हज़ार से पैंतीस हज़ार, उस रेंज के बीच में जब अगर बाजार आएगा तब आप कुछ फंडामेंटली साउंड शेयर्स अगर बैंक के अंदर आप देखना चाहते हैं तो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तो जब वो स्थिति आएगी तो मैं आपके साथ बात करूंगा कि उस समय पर चौंतीस हज़ार से पैंतीस हज़ार का जब बैंक निफ्टी होगा तो कौन सा शेयर जो है बढ़िया हो सकता है। और आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ क्यों कह रहा हूँ कि पैंतीस हज़ार के आसपास आ जाएगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बाज़ार में जिस तरीके से आज शाम का फॉल हुआ उसकी वजह से ऐसा लग रहा है हमें कि जो वीकनेस है वो ऊपरी लेवल्स पर अभी भी जो है काफ़ी तेज़ी के साथ है और तेज़ी के साथ सेलिंग हो रही है, वॉल्यूम्स बढ़े हुए हैं। आप देखिएगा नॉर्मली H D F C bank के अंदर जो वॉल्यूम होता है वो सेवन मिलियन का होता है, six point five to seven million. अब H D F C bank का वॉल्यूम देखिएगा कितना है, twelve point six one million.
मैं आपको बोल रहा हूँ फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, आपको साफ साफ नजर आ रहा है। करीबन कोटक महिंद्रा बैंक का वॉल्यूम होता है करीबन तीन मिलियन। अब देखिएगा कोटक महिंद्रा बैंक का वॉल्यूम है four point two seven million. Axis bank का जो वॉल्यूम होता है वो होता है करीबन सिक्सटीन सेवनटीन मिलियन, वो है twenty four point seven million. SBI का जो वॉल्यूम होता है वो जनरली होता है सेवनटीन एटीन मिलियंस, हालांकि इसका बीस भी के आसपास भी रहता है तो इसमें कुछ ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा। ये भी ट्वेंटी थ्री मिलियंस, यानी कि सभी के अंदर वॉल्यूम्स भी बढ़ रहा है और बाजार भी नीचे आ रहा है। और इसके अलावा देखिएगा आईसीआईसीआई बैंक, तो आईसीआईसीआई बैंक का भी अट्ठारह बीस के आसपास रहता है तो थोड़ा सा वॉल्यूम इसमें भी ज़्यादा है। बट जो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आपको ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है वो आज एक्सिस में थी ज़्यादा वॉल्यूम। और इसके अलावा जो था एचडीएफसी बैंक के अंदर, क्योंकि एचडीएफसी बैंक को हर कोई रोकने की कोशिश करता है क्योंकि एचडीएफसी बैंक का वेट बहुत ज़्यादा है निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में, लेकिन फिर भी ऊपरी लेवल्स पर जब आज गया एचडीएफसी बैंक तो वहाँ पे सेलिंग आ गई। और कुल मिलाकर एफ आईज देखिए कि एक तरफा सेलिंग कर रहे हैं और हमारे डी आईज भाई सब एक तरफा रोकने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे डी आईज ने तीस हज़ार खरीदा है, तीस हज़ार करोड़, और एफ आईज ने उनतालीस हज़ार करोड़ बेचा है। नौ हज़ार करोड़ की एक्स्ट्रा सेलिंग जो है एफ आईज की तरफ से देखी जा रही है। इंडेक्स के फ्रंट्स पर अगर हम बात करें तो इंडेक्स के अंदर दो दिन में जो है अच्छी खरीदारी इन्होंने की है, तो इसका मतलब है कि इंडेक्स के अंदर अब जो शॉर्ट्स हैं उनको कवर करना जो है एफ आईज ने शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से हमें लग रहा है कि निचले लेवल से फिर बाउंस आते रहेंगे। ये ध्यान रखिएगा, एक तरफा शॉर्ट्स नहीं है बाजार, बाजार सेल ऑन राइज मार्केट है। आप अगर डिप ले लेगा बाजार और फिर वहीं पे सेल करेंगे आप फंस जाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो सेल ऑन राइज मार्केट है, जब बाजार ऊपर की तरफ आए तब सेल करना है, ना कि जब बाजार सुबह खुलते के साथ अगर एकदम नीचे जाने की कोशिश करे तब आप सेल करेंगे और फंस जाएंगे। तो ये ध्यान रखना है कि सेल ऑन राइज मार्केट है और खरीदना उस दिन है जिस दिन पोर्टफोलियो के लिए जिस दिन गिरावट वाला सीन होता है। अब यहाँ पर देखिए स्टॉक फ्यूचर्स के अंदर भी देखिएगा लगातार बाइंग कर रहे हैं, तो स्टॉक फ्यूचर्स में भी आज शॉर्ट कवरिंग की है। तो इन सबको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि डाउन साइड अभी कम तो है, लेकिन बैंक निफ्टी के अंदर अभी सात आठ सौ पॉइंट की डाउन साइड और है, और निफ्टी के अंदर भी हो सकता है कि आपको सोलह हज़ार तक के लेवल भी देखने के लिए मिल जाए, लेकिन एक तरफा नहीं मिलेंगे। अभी बीच बीच में बाउंस का इंतज़ार करते रहिएगा और बाउंस में आपको सेलिंग देखने के लिए मिलती रहेगी। और ये जो इंडिकेशंस हैं इसमें एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब बाज़ार ओवरसोल्ड हो जाएंगे, जब ओवरसोल्ड सोलह हज़ार के आसपास बाज़ार जाएंगे या पैंतीस एक सौ के पास या पैंतीस हज़ार या पैंतीस हज़ार के नीचे भी जाएंगे बैंक निफ्टी के मामले में, तो बाउंसेस बड़े ज़बरदस्त आएंगे। अभी भी अगर बाजार कल आपको ऊपर की तरफ मिले, हो सकता है क्योंकि वीकली एक्सपायरी है परसों, तो एक बार ऊपर ले जाने की कोशिश की थी आज भी, और लेकिन वह सस्टेन नहीं कर पाए। हो सकता है कि कल एक बार नीचे जाएं क्योंकि अभी जो सेंटीमेंट है वो ख़राब हो गया। हालांकि जीडीपी की डेटा बहुत अच्छे थे और हम उम्मीद कर रहे थे कि कल सुबह ऊपर खुलेगा, और ऊपर खुलने के बाद सेलिंग आएगी। लेकिन अब ऐसा हो सकता है कि बाजार पहले नीचे जाए, बट ध्यान रखिएगा पैंतीस एक सौ बैंक निफ्टी पर शॉर्ट्स कवर करने का टाइम है, फिर इंतजार करना चाहिए ऊपर आए फिर दोबारा से शॉर्ट्स बनाने का टाइम आएगा। इसी तरीके से निफ्टी के अंदर भी आप ये मानिए कि निफ्टी के अंदर जो स्पोर्ट्स है वो थोड़ी सी नज़दीक है, पर वो स्पोर्ट अगर क्रो क्रैक होती है सोलह हज़ार आठ सौ पे भी अच्छी स्पोर्ट है, सोलह हज़ार आप छः सौ पचास मान के चलिए, सोलह छः सौ पचास के अगर नीचे बाजार चला गया तो आपको सोलह हज़ार की तैयारी कर लेनी है। और एक बात और बताता हूँ, अभी इस समय पर बाद में भूल जाऊँ, देखिएगा दस पंद्रह तारीख तक वो रहेगी मंदी, और पंद्रह तारीख रही अट्ठारह तारीख, और लास्ट का जब वीक आएगा, जब लास्ट के वीक में पहुँचेंगे, ध्यान रखिएगा सारे बाजार को इतना मंदा कर दिया जाएगा, सबके दिमाग के अंदर ये होगी मंदी मंदी मंदी, और उसी समय पर बहुत अच्छी शॉर्ट कवरिंग आएगी, और इस समय तक बाजार सेल ऑन राइज रहेगा और हर राइज के ऊपर सेलिंग होती रहेगी। और लास्ट की जब एक्सपायरी वाला वीक होता है, ध्यान रखिएगा बिल्कुल रिवर्स ट्रेंड होगा इस महीने का। तो ताव में आके इतने शॉर्ट्स मत बना देना कि जब लास्ट के हफ्ते में जब रिकवरी आएगी तो वो बहुत ज़बरदस्त आएगी। ये ट्रेडिंग है और ये ट्रेडिंग के एंगल से मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ। इन्वेस्टर्स के लिए गिरावट हर खरीद का मौका होता है। जो भी शेयर्स उनको पसंदीदा हैं, जो भी उनको फंडामेंटल साउंड कंपनी लगती है, उनको धीरे धीरे मात्रा में आप जो है एकुमुलेट करने की कोशिश करिएगा। मेरा काम जो है आपको एजुकेट करने का कि प्रॉपरली एजुकेट करने की कोशिश करूं। जिस तरीके की मेरी स्ट्रेटेजी होती है वही मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पुट कॉल रेशो किस तरीके की है, पुट कॉल रेशो न्यूट्रल है भाई साहब आज की डेट में, और पुट कॉल रेशो पे अभी ध्यान ज़्यादा दिमाग हम नहीं लगाते हैं क्योंकि जो ऑप्शन चेन है उसमें बिल्डअप रोज़ बदल रहे हैं, सेकंड सेकंड बदल रहे हैं, तो ऑप्शन चेन की जो डेटाज हैं वो भी एन एस ई की साइट्स पर प्रॉपरली अपडेट नहीं हो रहे हैं, तो मैंने उसकी ऑप्शन चेन नहीं लगाई है। आज का एनालिसिस यहीं पे ख़त्म करते हैं और आपको एनालिसिस कैसा लगा जरूर से जो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.